Eco Tech Hindi का और एक video में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं फिर से आ गया हूं और एक डिमांडेबल टॉपिक लेकर। टॉपिक है महिंद्रा Treo गाड़ी का चार्जिंग बोर्ड पॉइंट के ऊपर। हर एक Treo गाड़ी के लिए कैसा चार्जिंग बोर्ड होना चाहिए, आज इस वाले video में बात करेंगे। मैंने पहले भी चार्जिंग बोर्ड इंस्टॉलेशन के ऊपर video बनाया है इस वाले चैनल में, लेकिन इस वाले video में आप लोगों को लाइव बोर्ड दिखाएंगे जो एक कैसे होना चाहिए परफेक्ट एक चार्जिंग पॉइंट हर एक Treo vehicles के लिए। तो चलिए video शुरू करते हैं। महिंद्रा कंपनी की कोई भी Treo गाड़ी में, जैसे कि Treo Yarri, Treo Plus, Treo Zor या फिर Treo Zor Grand, कोई भी Treo variant के साथ जो भी charger प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि Treo Yaari के साथ एक्सिकॉम का charger, Treo Plus Zor या फिर ग्रैंड के साथ अमर राजा का एमरॉन कंपनी का charger, कोई भी charger घर में किसी भी बोर्ड में यूज़ नहीं कर सकते हैं। प्रॉपर चार्जिंग पॉइंट नहीं होने से आपकी charger बार बार ख़राब हो सकता है। इसलिए आपके पास कोई भी Treo वेरिएंट है या फिर लेने के बारे में सोच रहे हैं, पहले प्रॉपर चार्जिंग पॉइंट बना लीजिए, नहीं तो आपका charger हर बार ख़राब हो सकता है या फिर चार्जिंग बोर्ड प्रॉपर नहीं होने से charger वारंटी में भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है बहुत ज़्यादा। जो चार्जिंग पॉइंट होगा वो होगा कि साठ एम्पियर का सॉकेट और साठ एम्पियर का स्विच के साथ, और इसमें मस्ट साठ एम्पियर का एन सी बी और पच्चीस एम्पियर का तीस मिली एम्पियर का आर सी सी बी या फिर ई एल सी बी होना ही चाहिए, जो एक प्रॉपर अर्थिंग के साथ जुड़ा रहेगा। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये एक Treo customer के घर में चार्जिंग होम इंस्टॉलेशन है, जो प्रॉपर अर्थिंग के साथ साठ एम्पियर का एम सी बी और पच्चीस एम्पियर तीस मिली एम्पियर का आर सी सी बी के साथ जुड़ा हुआ है। और जो बोर्ड में कनेक्शन होगा वो डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स मतलब डायरेक्ट मीटर बॉक्स से होना चाहिए। जैसे कि इस वाले मीटर बॉक्स से कनेक्शन लेके कैसे देखिए चार्जिंग पॉइंट किया हुआ है, जो एक प्रॉपर अर्थिंग के साथ जुड़ा हुआ है। इम्पोर्टेंट चीज़, अर्थिंग जो है थ्री वोल्ट के अंदर होना ही चाहिए और डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से चार्जिंग बोर्ड का जितना डिस्टेंस बढ़ेगा, तीनों जो तार है फेज, न्यूट्रल और अर्थिंग का जो वायर का थिकनेस को भी बढ़ाना पड़ेगा। ये चीज़ जब आप लोग कर लेंगे तो फिर आपका जो चार्जिंग जो होम इंस्टॉलेशन है वो प्रॉपर हो जाएंगे।
इस वजह से आपका charger बार बार ख़राब नहीं होगा और वारंटी भी, भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा आपके। लेकिन याद रखना, proper charging board home installation नहीं होने पर आपका जो charger का वारंटी में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है, charger का वारंटी रिजेक्ट भी हो सकता है। जब आप देखेंगे जो charger होम चार्जिंग जो होम इंस्टॉलेशन बोर्ड है वो प्रॉपर ठीक से नहीं किया है तो इसी वजह से charger यूज़ करने से पहले या फिर गाड़ी खरीदने से पहले आपका जो जहाँ पर charger यूज़ करने वाले हैं या फिर गाड़ी को जहाँ पर चार्ज करने वाले हैं उसका जो बोर्ड है वो प्रॉपर सारी से ठीक कीजिए, प्रॉपर अर्थिंग अर्थिंग कीजिए। इसके बाद एम सी बी जो मैंने बोला है या फिर दिखाया गया है, एम सी बी और आर सी बी या फिर एल सी बी लगा दीजिए। उसके बाद ही जो आपका charger जो है यूज़ कीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर ये वीडियो आपके अच्छे लगे हैं तो वीडियो ज़रूर लाइक करना और इस वाले चैनल पे ये इस वाले ट्रियो गाड़ी के ऊपर बहुत ज़्यादा जानकारी वीडियो डालते रहते हैं, आप लोग ज़रूर वॉच कीजिए और वीडियो पाने के लिए चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।